हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? होपफुली आप सब स्वस्थ और मस्त होंगे। ये वीडियो जहाँ से मैंने ख़त्म किया था मेरा व्लॉग वहीं से स्टार्ट किया है। तो सत्रह तारीख को मेरा पेपर था, उस दिन मैंने हलवा बनाया था, टिंडसी की सब्ज़ी बनाई थी, बच्चों ने पनीर की सब्ज़ी ऑर्डर करके मंगवाई थी और मिक्स सब्ज़ी ऑर्डर करके मंगवाई थी, छाछ थी, पराठे पापा जी की थाली सर्व करके दी थी। मंगलवार का व्रत था उनका। यहाँ पर मेरे को लग रही है वैक्सीन, तो इस वैक्सीन लगाने वाला सुबह आने वाले थे भैया, तो वो लेट हो गए, तो सुबह हम पेपर देने में भी जाने में लेट हो गए और मेरा एक क्वेश्चन छूट गया। और फिर ये वैक्सीन एग्ज़ाम देने के आने के बाद मैंने वैक्सीन लगाई थी। तो वैक्सीन सभी लगाइए ताकि स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए वैक्सीन लगवा के। फिर उस दिन तो व्रत था ही पापा जी का, फिर मेरे इंजेक्शन लगा था तो मैं सो गई थी। और जैसा कि आप सभी को पता है कि मैं सो गई थी और मैंने बताया भी था। और उसके बाद में ये देखिए यहाँ पर फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग का व्यू है। यहाँ मैंने राइस बनाए हैं, तो राइस में घी पूरा डाल दिया और ये कल का ही हलवा है बचा हुआ है जो गर्म करके दे दिया, नमकीन दे दी और मसूर की दाल बनाई है मैंने, मनका मसूर और टिंडसी की सब्जी है वो गर्म कर दी। सारी चपातियाँ मेरी बन चुकी हो बन चुकी है और इधर राइस बन गए मेरे। तो ये वैक्सीन लगने के नेक्स्ट डे का दिन है, यानी 18 तारीख का है ये आ, ये वाला जो क्लिप है। तो यहाँ ये मेरी अम्मी अम्मी मनका मसूर की दाल बन के रेडी है और ये रात की जो टिंडसी बची हुई थी दिन में बनाई थी वो है। और ये हलवा है जो गर्म करके ये थोड़ा सा मैंने बेटे के लिए रखा है, बाकी स्वामी जी के टिफिन में दे दिया है। हमारे यहाँ पर खीर और हलवा ये सभी दूसरे दिन भी खाते हैं, क्योंकि फ्रिज में रखने के बाद हलवा फिर गर्म कर लेते हैं और खीर होती है तो ठंडी खाते हैं फ्रिज। तो ये पापा जी की थाली मैंने सर्व कर दी है। और आज मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है, हाथ में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है क्योंकि वैक्सीन लगा है इस वजह से। तो सभी को पता है कि वैक्सीन लगने के बाद थोड़ा बहुत बुखार आता है और हाथ में भी थोड़ी प्रॉब्लम रहती है। ये यहाँ पर छाछ भूल गई थी मैंने, तो छाछ भिजवाई है, पापा जी को देना भूल गई थी। और ये देखिए गुलाब का फूल बता रही हूँ, अभी भी खिला हुआ है जो सत्रह तारीख को जो है दिया था स्वामी जी ने। और आज इक्कीस तारीख है, फिर भी वो फूल खिला हुआ है क्योंकि आज मैं एडिटिंग कर रही हूँ और अभी भी वो फूल एज it is वैसा का वैसा ही है क्योंकि मैंने पानी भर के इसमें रख रखा है गिलास के अंदर इसको, इसलिए। और इधर ये देखिए ये कपड़े मेरे धुले हुए हैं, तो चलिए कपड़े या तो अभी स्वामी जी को दे दूंगी मैं तो वो सुखा देंगे, या फिर मैं खुद ही सुखाऊंगी। तो यहाँ बाल्टी में भर रही हूँ मैं। डोंट माइंड गाइस, ध्यान मत दीजिएगा, बाथरूम थोड़ा सा गंदा हो रहा है क्योंकि सभी का रहता है। अभी बारिश का मौसम भी है और सप्ताह में दो तीन बार बाथरूम धुल जाता है, फिर भी जो है थोड़ा गंदा गंदा सा ही दिखता है। तो चलिए यहाँ पर कपड़े सुखा लेते हैं। तो कपड़े सुखाते हुए कि तो क्या क्लिप लूँगी मैं, क्योंकि एक हाथ में मैंने मोबाइल पकड़ रखा है, दूसरे से बाल्टी ले रखी है, स्टैंड मैंने लगाया नहीं है इस वजह से। और मेरे स्टैंड का जो वीडियो है वो मेरे उस वाले चैनल पर, social worker Madhubala Swami वाले चैनल पर मैंने अपलोड किया है, आप चाहे तो देख सकते हो। और कितने का वो बना था, तो मतलब कितने का मंगाया था, वो सब भी डिटेल में मैंने बताया है। और यहाँ ये कपड़े सूख गए मेरे, छोटे वाले बेटे के हैं और मेरे हैं। और स्वामी जी के मैंने मशीन लगाया के धो दिए थे और बड़े वाले बेटे के भी मैंने आ, कल धो दिए थे, तो आज छोटे वाले बेटे के हैं। मैं बाल्टी में सर्फ में गला के छोड़ देती हूँ कपड़ों को और फिर इजी धुल जाते हैं आराम से। और यहाँ पर स्वामी जी का टिफ़िन भी पैक कर दिया है मैंने। और इधर वो कैप्सिकम लेके आए थे, जो टमाटर धुले हुए हैं तो सूख गए हैं, बस अब फ्रिज में रखूँगी, धो के रख दिए थे मैंने। इधर आलू भी मैंने धो लिए थे तो ये भी भरने हैं, कैप्सिकम भरनी है, टमाटर फ्रिज में रखने हैं, क्योंकि पिज़्ज़ा बनाएंगे बच्चे, कैप्सिकम इसलिए आई है। पिज़्ज़ा बेस रखे हुए हैं, पनीर है, चीज़ है, सभी चीज़ जो है, है पिज़्ज़ा की। तो यहाँ पर बस अब मैं आ, इसको जो है टिफ़िन को पैक करके दे दिया था। फिर क्या हुआ, सुबह से ही मशीन ख़राब हो गई थी हमारी पानी की, तो पानी चढ़ नहीं रहा था, तो आ, मोटर वैसे भी हमें दिक्कत कर रही थी, आवाज़ करने लग गई थी। अभी थोड़े दिन से पता नहीं क्या हो गया था, हमारी जो पानी की मोटर है वो थोड़ी सी आवाज़ करने लग गई थी, तो सिर में दर्द होने लग जाता था उस मशीन की आवाज़ से। तो फिर हमने चेंज करवा दी ताकि थोड़ी महंगी आई है बट ये आवाज़ नहीं करेगी, ये वाली मोटर है पानी की। तो ये नीचे है यहाँ पर जो है वो बिजली वाले भैया जो करते हैं ना मोटर ठीक, वही उनको बुलाया है, वो कर रहे हैं। बस स्वामी जी आने वाले हैं अभी, ये देखिए आ गए स्वामी जी, बैठे हुए हैं। और बात हो गई थी फ़ोन पर, तो इन्होंने बात कर ली थी भैया जी ने, तो आ गए थे स्वामी जी। और यहाँ पर फिर मशीन मोटर नई चेंज कराई है ताकि ये आवाज़ ना करे। और वो ख़राब नहीं हुई थी लेकिन फिर भी हमने चेंज करा दी क्योंकि आवाज़ बहुत ज़्यादा करती थी। और आवाज़ से जो यहीं पे रूम है हमारा, तो फिर सिर में दर्द होता है भाई, इस वजह से। और ये देखिए और अभी चार पांच और पौधे कई तरह के स्वामी जी ने लाके गमले में लगाए हैं, मुझे तो पता भी नहीं था, नहीं तो वीडियो बना लेती मैं। बाद में उन्होंने बताया मुझे कि मैंने लगाए थे चार पांच पौधे और लाके, मुझे पता नहीं था। और ये देखिए ये छोटा सा क्लिप मैंने ले लिया है, ऊपर बालकनी में से शूट किया है, इसलिए ये उल्टा दिख रहा है आप लोगों को, और सॉरी इसके लिए। और ये बाइक खड़ी है, बाइक एक हमारी है जो कि भतीजे को दे रखी है, दुकान पर दौड़ भाग करने के काम आती है। और एक बाइक जो लाइन मैन जो बिजली वाले भैया हैं ना उनकी है। उसके बाद में मैंने फिर कुछ शूट नहीं करा, शाम को मैं सो गई थी क्योंकि तबीयत थोड़ी ऐसी ही चल रही है। नेक्स्ट डे मॉर्निंग का क्लिप है और आज फिर मेरा जो है एग्ज़ाम है, तो यहाँ पर मैंने ना खाना पैक कर दिया है। आ, स्वामी जी का आलू की सब्जी बनाई है मैंने और अचार दे दिया है, ये देखिए। और पापा जी की थाली फॉइल में लपेट दी मैंने रोटी, शायद मैंने पराठे बनाए थे, मुझे याद नहीं है। और आलू की सब्जी है, नमकीन है, अचार है और छाछ है। और ये बर्तन है मजे हुए। और ये सब्जी लाए थे आज सुबह, काचरी लाए और लौकी लाए थे जो धो के रख दिए मैंने। और बर्तन मैंने आधे तो अभी रात के ही हैं जो जमाने थे, जो नहीं जमाए मैंने आके जमाऊंगी, और आधे अभी माजे थे मैंने सुबह। और यहाँ टिफ़िन भी मेरा हो गया है और पापा जी का खाना भी हो गया है। तो बस अब जो है मैं तैयार होके निकलूँगी नहा धो के। और स्वामी जी जो है नहाने गए हैं छत पर, वो छत पर ही नहाते हैं ताकि वहाँ क्या है पापा जी से बातें करें। शुरू से आदत है उनकी, मम्मी जी भी आती थी तब वो छत पर ही नहाते थे, क्योंकि ऊपर क्या है फिर टहलते हैं, शेविंग बनाते हैं, पेपर पढ़ते हैं, तो बातचीत हो जाती है मम्मी पापा से। तो टाइम बुज़ुर्गों को देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और चाहिए ही क्या बुज़ुर्गों को, बातचीत और खाना पीना टाइम पर, गोली दवाई टाइम पर, यही चाहिए। और बस यहाँ पर टिफ़िन पैक कर दिया है। थोड़ा लंबा व्लॉग है तो सॉरी, माफ़ कीजिएगा। लेकिन क्या है मैं बार बार जो है मेरा फिर ये जो है ना मेरा मोबाइल हैंग होने वाला है, क्योंकि हैंग होने वाला क्या हो ही गया है। ये क्लिप फटाफट जोड़ के मैं वीडियो अपलोड कर देती हूँ, नहीं तो जो है मोबाइल वास्तव में हैंग हो जाएगा। कल भी बंद हो गया था इस वजह से, और इसलिए मैं सारी क्लिप एक ही वीडियो में जोड़ रही हूँ, और भी बहुत सारी क्लिप है मेरे पास। तो चलिए ये खाना बेटे को बोल के दिलवाती हूँ और आ, मैं तैयार होती हूँ अब, क्योंकि मुझे जाना है और अभी तो पूजा भी करनी है मुझे। और यहाँ पर जो है बस अब मैं कपड़े निकालूंगी। फिर से मैं फूल दिखा रही हूँ। आज भी देखिए फूल कितना अच्छा है, ये देखिए कितना खिला हुआ है ये फूल। और ये देखिए 20 तारीख के दिन, ये मैं बता रही हूँ आपको, ये 20 तारीख के दिन भी ये फूल वैसा का वैसा खिला हुआ है। ये मेरी सीरीज और ये टिफ़िन रख दिया है ताकि भूले नहीं। यहीं पर अब मैं मेरा पर्स वगैरह भी रख दूंगी ताकि जो है भूले नहीं। और यहाँ बस मैं नहा ली थी, धो ली थी, पूजा कर ली थी मैंने, फिर तैयार होके मैं नीचे आ गई। यहाँ पर स्वामी जी जो है मशीन चला के मेरे से पहले ही नीचे आ गए थे और वो पौधों को पानी पिला रहे हैं। तो मैंने सोचा चलिए वो पौधों को पानी पिला रहे हैं तो मैं वीडियो शूट कर लेती हूँ। यहाँ चकाचौंध बाहर उजाले की वजह से मेरी आंखें नहीं खुल रही है, ये देखिए। और ये हाथी बता रही हूँ, हमारे पिल्लर पे हमने हाथी लगा रखे हैं, ये देखिए। बहुत ही मस्त हाथी हैं, ये पिल्लर पे लगा रखे हैं। यूँ बोलते हैं बहुत शुभ होता है पिल्लर पे हाथी लगाना, लेकिन वास्तु के हिसाब से हमारा मकान वास्तु बैठता नहीं है हमारे मकान में वैसे तो, क्योंकि टेढ़ा मकान है, पीछे से जो है बहुत जगह है उसमें टेढ़े टेढ़ा है ये मकान, तिरछा है, तो वास्तु बिल्कुल ही किसी चीज़ में हमारे मकान में बैठता ही नहीं है। और ये देखिए तीन तीन मंजिल का मकान है, ऊपर ही ऊपर पापा जी रहते हैं और बीच में हम रहते हैं, है ना। नीचे पार्लर थी, क्लासें चल रही थी मेरी, वो है। तो मकान अब कलर मांग रहा है, बट मैं कलर करने नहीं दे रही हूँ। स्वामी जी बहुत पीछे पड़ रहे हैं, डेढ़ पौने दो साल से स्वामी जी पीछे पड़ रहे हैं कलर करवाने के लिए मकान में, लेकिन मैं नहीं करने दे रही हूँ क्योंकि बहुत फैलावड़ा फैलता है और मरम्मत तो करनी चाहिए, मेंटेनेंस मांगता है मकान, समय समय पर कलर होने से बहुत अच्छा रहता है, लेकिन मेरा शरीर साथ नहीं देता, मुझसे जो है उठा पटक नहीं होती है। खाना बना के दे दूँ वही बहुत है। अभी मैड भी नहीं है, झाड़ू पोछा बर्तन डस्टिंग कपड़े सभी कुछ मैं कर रही हूँ। और पहले झाड़ू पोछा डस्टिंग कपड़े के लिए मैड लगी हुई थी, लेकिन जब से ये महामारी फैली है सारा काम मैं खुद अपने हाथों से कर रही हूँ। और मेरे कंधे में भी प्रॉब्लम है, टेबलेट भी लेती हूँ और पट्टा भी बांधती हूँ, ट्यूब भी मसलती हूँ, एक्सरसाइज भी करती हूँ, तो बस वही है। और अभी एक हाथ में मेरे वैक्सीन भी लगा हुआ है तो मेरे हाथ में बहुत ज़्यादा दर्द है। और आज बीस तारीख है और एग्ज़ाम है और स्वामी जी गाड़ी वाड़ी साफ़ करने लग गए और बस फिर अब आ गए हैं और बस चलते हैं, निकलते हैं एग्ज़ाम देने के लिए। तो चलिए, ये हमारी गली है, ये सामने दिखा रही हूँ बालाजी डिपार्टमेंटल स्टोर है, ये सामने ही है हमारे घर के जस्ट सामने। और बस ये हमारी गुलाबी नगरी जयपुर है। यहाँ मास्क लगा लिया है अब स्वामी जी ने, मैंने पहले ही लगा रखा था। और ये देखिए, ये हमारी गुलाबी नगरी जयपुर की सड़कें हैं, आप खुद देख लीजिए, बहुत ही अच्छी है। यहाँ पर मुड़ते ही भगवान जी जो है मंदिर है, तो जय हो भगवान जी की। शनि महाराज जी का मंदिर है और एक सारे देवी देवताओं का मंदिर है, तो सभी देवी देवताओं की जय हो। और बस फिर ये यहाँ पर, क्योंकि वो रिद्धि सिद्धि चौराया था, वहाँ पर त्रिवेणी मोड़ था, सॉरी, वहाँ पर सारे जो पुलिया स्टार्ट हो जाती है वहाँ से, तो ये पुलिया है। अब मैंने यहाँ से वीडियो लेना फिर बंद कर दिया था, पुलिया पे कुछ वीडियो क्या लें वहाँ का। और ये देखिए यहाँ पर जहाँ मैं एग्ज़ाम देने आई हूँ वो है सेंटर। तो अभी एग्ज़ाम का जो है पोस्टपोन्ड हो गए हमारे एग्ज़ाम। तो ये कॉलेज है जो आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल भी भीड़ नहीं थी, मैं तो देख के चौंक गई थी कि आज सारी भीड़ कहाँ चली गई, क्योंकि जब मैं उस दिन देने आई थी सत्रह तारीख को तो बहुत ज़्यादा पूरा ट्रैफिक जाम था और इतनी भीड़ थी यहाँ पर। और अभी जो है कोई भी नहीं था। जब हमने ये मैं वीडियो ले रही हूँ, स्वामी जी की आंखें नहीं खुल रही धूप में, मेरी भी नहीं खुल रही है। और फिर हमने वहाँ जाके फिर फ़ोटो खींचा, वहाँ पर एक चिपकाया हुआ था, एक न्यूज़ चिपकाई हुई थी, तो उसका हमने फ़ोटो ले लिया था। और सारे एग्ज़ाम जो है ये त्यौहार की वजह से पोस्टपोन्ड हो गए। और यहाँ पर स्वामी जी हंस रहे हैं और ये देखिए ऐसे कह रहे हैं कि ऐसे पकड़ मोबाइल को, ऐसे पकड़, ऐसे पकड़, और हमने वीडियो लिए एक दो। फिर हम वापस बैठ गए। अब सोचा कि भगवान जी जो है बुला रहे हैं क्योंकि एग्ज़ाम नहीं हुआ है, तो अब हम आ गए यहाँ पर मोती dungri Ganesh ji mandir के। जय हो रिद्धि सिद्धि के देवता, प्रथम पूज्य देवता गणेश जी महाराज की जय हो। और जो है यहाँ पर स्वामी जी ने वीडियो बनाया है, मैंने नहीं बनाया है क्योंकि मेरा मेरा वीडियो में लाइव चल रहा था। मैं लाइव जो है वीडियो लाइव चला रखा था मैंने। उसके बाद में फिर मैंने भी वीडियो बंद कर दिया था क्योंकि फिर मेरी जो है बैटरी चली गई थी, डिस्चार्ज हो गया था फ़ोन। और ये स्वामी जी के मोबाइल से बनाया है वीडियो, स्वामी जी ने ही बनाया है, उन्होंने खुद ने, क्योंकि आपने देखा मैं आगे खड़ी हुई थी अभी। तो ये देखिए ये खड़ी हूँ मैं और ये लाइव चल रहा है मेरा यहाँ पर अभी। तो देखिए कितनी मोटी लग रही हूँ ना मैं <laughs> मोटी हो गई हूँ। कोई सी भी ड्रेस मेरे नहीं आ रही है इसके सिवा। और ये मोती डूंगरी गणेश जी का फेमस मंदिर है हमारा जो है और यहीं पास में ही बिरला मंदिर है, लेकिन हम बिरला मंदिर नहीं गए थे, हम मोती डूंगरी गणेश जी के गए थे। और बस यहाँ पर हमने प्रसाद वरसाद लिया, प्रसाद चढ़ाया, भगवान के अच्छे से हमने दर्शन करे, लाइव भी दर्शन कराए सभी को। और आप सभी मेरी लाइव में आए, thank you so much live में आने के लिए। और मैं जो है रिप्लाई नहीं कर पाई थी उस टाइम, मेरे पास दूसरा मोबाइल नहीं था। ये स्वामी जी यहाँ पर आ, वीडियो बना रहे हैं, ये देखिए। और हम यहाँ पर रुके हैं फिर से पाव भाजी लेने के लिए, तो यहीं पर स्वामी जी वीडियो बना रहे हैं। देखिए पाव भाजी का ठेला है, तो हमारी पाव भाजी बन रही है। तो पाव भाजी वाले का भी वीडियो बनाया है स्वामी जी ने, वो भी मैंने इसी में जोड़ दिया है। मैंने आज अपने वीडियो के अंदर कोई ज़्यादा छेड़छाड़ी नहीं करी है, एज it is ऐसा का ऐसा मैंने वीडियो अपलोड किया है। आज का जो व्लॉग है मेरा, उसको फास्ट नहीं किया है, लंबा व्लॉग है, होपफुली आपको पसंद आएगा। और वैक्सीन लगा था जब, बाप रे मुझे मम्मी की याद आ गई थी, मैं रोने लग गई थी, मतलब आंसू तो आए नहीं थे। आ, वो भैया के सामने कैसे आंसू निकालती, वैक्सीन लगाने आए थे उनके सामने, बट मम्मी की मुझे याद आ गई थी। और यहाँ पर ये शिव मंदिर है पुराना, जहाँ पर गणेश जी का मंदिर है, वहीं सामने ही है, जस्ट बगल में ही। तो ये यहाँ पर बाबा जो है समोसे बना रहे थे गर्मा गर्म, तो कचौरी और समोसे लिए थे हमने। और क्या यम्मी चटनी थी भाई, मुझे मेरे सादड़ी की याद दिला दी वो उनकी चटनी ने। और वहाँ से फिर हमने प्रसाद भी लिया था, प्रसाद चढ़ाया था भगवान जी को। आते टाइम समोसे और कचौरी ली थी मेरे लिए। और फिर ये देखिए यहाँ पर हम रास्ते में रुके थे बिरला मंदिर के यहाँ, जो उस दिन जिनके यहाँ से हमने पाव भाजी खाई थी उसी ठेले पर से हमने वीडियो बनाया उनका भैया का। तो ये देखिए पाव भाजी बन रही है हमारी, तो मस्त वाली पाव भाजी लगी थी, बनी थी और बहुत ही टेस्टी लगी थी मेरे बच्चों को उस दिन भी। तो आज भी मैंने यहीं से ली थी और इस बच्चे से ही, ज़्यादा बड़ा नहीं है ये और बच्चा ही है, और बस इसने अच्छे से वीडियो भी बनवा लिया, तो बस बना लिया हमने। तो पाव भाजी किस किस को पसंद है आ जाइए मोती dungri Ganesh ji mandir के यहाँ की, बिरला मंदिर के यहाँ की पाव भाजी जरूर खा के जाइएगा। बहुत ही मस्त मस्त पाव भाजी जो है यहाँ पर मिलती है और लगातार ठेले लगे हुए रहते हैं। और अभी तो ज़्यादा भीड़ नहीं थी, फिर ये मोबाइल मैंने ले लिया था स्वामी जी से और फिर ये मैंने वीडियो बनाया था एक। ये देखिए मैंने क्योंकि मेरा, मेरे मोबाइल की बैटरी चली गई थी, बंद हो गया था, स्विच ऑफ़ हो गया था और मैं पावर बैंक ले जाना भूल गई थी, नहीं तो उस बार सत्रह तारीख को मैं पावर बैंक साथ में लेके गई थी। और ये देखिए, क्योंकि मेरा मोबाइल बहुत काफ़ी पुराना है तो अब जो है उसमें ज़्यादा देर बैटरी नहीं चलती है। यहाँ मैं बता रही हूँ कि कचौरी, समोसे, पाव भाजी, प्रसाद, भगवान जी का सब है। और थ्रेडिंग भी बता रही हूँ कि बहुत बड़ी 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 थ्रेडिंग हो रही है मेरी। अब करवाऊंगी थ्रेडिंग में। आ, वैसे थ्रेडिंग खाने को नहीं मांग रही है भैया। इंसान की पहचान उसके कर्म कार्य व्यवहार से होती है, न कि कपड़ों और थ्रेडिंग व्रेडिंग। मन साफ होना चाहिए। बस मैं आ गई थी, फिर मैंने वीडियो शूट नहीं किया, मैं नहाई, नहा के सीधा बस अब आई हूँ। ये आपको गुलाब का फूल दिखा रही हूँ। लव यू सो मच पतिदेव, क्या फूल खिला हुआ है अभी तक, मस्त वाला। और ये कपड़ों पे ध्यान मत दीजिएगा गाइज, ये एक एक दिन पहने हुए कपड़े हैं, वो रखे हुए हैं, वो धोऊंगी मैं। और ये लड्डू उठा लीजिए सभी, गणेश जी के मंदिर का, हमारे प्रथम पूज्य देवता रिद्धि सिद्धि के देवता गणेश जी महाराज का। और यहाँ नेल पेंट दिखा रही हूँ मैं, नेल पेंट अब हटने लग गई है। और उठा लीजिए सभी एक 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 लड्डू। तो बस इससे पहले वाले व्लॉग में मैंने आपको सवाई माधोपुर के लड्डू खिलाए थे, क्योंकि स्वामी जी और उनके दोस्त सभी जो है सवाई माधोपुर जाके आए थे, वहाँ के लड्डू खिलाए। और ये पाव भाजी है यम्मी यम्मी वाली, और ये मेरे समोसे और कचौरी और चटनी है। एक समोसा मैंने स्वामी जी को दे दिया गाड़ी में से निकलने के बाद, एक कागज में, कचौरी वाले कागज में, मतलब उस थैली में, और दो ही रखे मैंने, तो एक बेटे का है, एक मेरा है, और हो सकता है एक कचौरा, एक कचौरी एक समोसा मैं भी खा लूँ। और फिर सच्ची में मैंने खाया था, और आज मैंने चाय से नहीं खाया, मैंने चटनी से ही खाया, क्योंकि चटनी इतनी मस्त और यम्मी थी। इन बाबा से मैंने पहले भी कई बार लिए हुए हैं समोसे और कचौरी, इनके हाथ में जादू है, मस्त वाले बनाते हैं ये बाबा, तो इसीलिए मैं वहाँ से लेके आई थी खरीद के। तो चलिए अब बच्चों को ये सर्व कर देती हूँ, बच्चे खा लेंगे। और अच्छा लगता है बाहर से कहीं से जाके आते हैं और बच्चों के लिए कुछ लेके आते हैं, क्योंकि अभी ऐसा टाइम चल रहा था तो डेढ़ साल से बाहर की कोई चीज़ खाई नहीं, तो अभी जो है बाहर की चीज़ खाते हैं तो यम्मी यम्मी लगती है, अच्छी लगती है, क्योंकि पहले घर की चीज़ें खा रहे थे अभी, और इस वजह से। और चलिए पानी भर रखा है इस गिलास में मैंने, और वीडियो को मैंने फास्ट नहीं किया है, बड़ा वीडियो है, मैं आपकी एलवी में नहीं आ पा रही हूँ, इसके लिए सॉरी।
और आ, ये मैं वादा करती हूँ कि आप मेरे दोनों चैनल के दोनों वीडियो पर आइए तो मैं जब कमेंट के रिप्लाई करूँगी तब आपके चैनल पे ज़रूर आऊँगी और आपका वीडियो वॉच करूँगी। प्लीज़ आप आइए और मेरे चैनल पे जो है कमेंट करके ज़रूर जाइएगा ताकि जो है मैं आपसे कनेक्ट रह सकूँ, आपसे जुड़ पाऊँ और आपके वीडियो पर आ पाऊँ। और क्या कहना अगर आप नए हो मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आए। यहाँ बेटा मुझे एक गस्सा खिलाने लाया था तो ये जो है बिस्तर है मेरा, पलंग है तो मैंने उसको मना कर दिया, मैं नहीं खा रही हूँ, लेकिन फिर मैंने वीडियो शूट कर लिया और एक गस्सा मैंने खाया था पाव भाजी का, मस्त लगी और फिर बेटा लेके चला गया था थाली, क्योंकि मुझे नहीं खानी थी, मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, मैंने कचौरी और समोसा खा लिया था। और ये फिर शाम का टाइम है, यहाँ पर पाव भाजी दे दी मैंने और लौकी की सब्ज़ी बनाई है, लौकी आलू की सिंपल, और बेसन के लड्डू दिए हैं और दूध दे दूँगी और रोटी है। तो आज का जो डिनर है ये यही है। तो सत्रह तारीख से और आज तक का जो वीडियो है वो यही है। यहाँ बेटा बना रहा है पिज्ज़ा, रोटी का पिज्ज़ा। ये रोटी का पिज्ज़ा है, प्याज व्याज टमाटर वमाटर काट के, पत्ता गोभी काट के रखी है, इसमें शिमला मिर्ची काट के रखी है, रोटी का पिज्ज़ा है। और आज है इक्कीस तारीख और आज ये इक्कीस तारीख है, तो ये आज हलवा बनाया है मैंने, तो ये आज का ही क्लिप है। तो आज सुबह हलवा बना है और ये रात की लौकी आलू की सब्जी है। अचार दे दूंगी और नमकीन दे दूंगी अलग से पापा जी को। और ये छाछ है और ये पापा जी का थाली है, आ जाइए खा लीजिए। तो सिंपल मेरा ये ब्लॉग है, होपफुली आपको पसंद आएगा। इतना मैंने ज़्यादा कुछ ब्लॉग में नहीं बताया, लेकिन हाँ वैक्सीन लगी थी और गणेश जी मोती डूंगरी के लाइव दर्शन मैंने आपको जो है मेरे दूसरे चैनल पे आ, नहीं इसी चैनल पे सॉरी।